बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम किन्नों के जूस की रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। तो जिसके लिए मैंने एक किलो किन्नों लेके रख लिए हैं और मैंने काली मिर्च का पाउडर लिया है क्वार्टर टी स्पून यानी कि चौथाई चाय का चम्मच, और मैंने काला नमक हाफ़ टी स्पून लिया है और मैंने एक जग लिया है। और किन्नों ये इनको मैंने अच्छी तरह कटिंग करनी है, इनकी हाफ़ हाफ़ पीसेस कर लेना है। कटिंग कर ली है मैंने, हाफ़ पीस कर लिया, यानी कि एक किन्नों के दो पीस कर लिए हैं। तो अब हम इस जग में हाथ के साथ जूस निकालेंगे। तो इसके अंदर ये स्टेनर भी है इसका, जो सीड्स वगैरह निकलेंगे वो इसके अंदर रह जाएंगे और जूस जो होगा वो साफ़ नीचे चला जाएगा, वो इस जग में आ जाएगा। तो इस तरह हम एक पीस उठाएंगे और इस कैप के अंदर डाल देंगे और इसको इस तरह सही सेट करके और इसके ऊपर रखेंगे और इसको हाथ के साथ प्रेस करेंगे, थोड़ा सा दबाएंगे और राउंड दे के इसको तो अच्छी तरह से इसका जूस निकल आएगा। तीन चार दफ़ा इस तरह घुमाएंगे तो इस तरह अच्छी तरह इसका जूस निकल आएगा। ये देखें इस तरह साफ़ हो गया है, अंदर से बिल्कुल अच्छी तरह जूस निकला है। बच्चों को देना हो, थोड़ा बनाना हो, जल्दी में बनाना हो तो हमें ये, और अगर थोड़े चीज़ है तो हम उसमें जल्दी से बना लेते हैं और मशीन का और उसका धोने का और लगाने का इतना हमें झंझट नहीं करना पड़ता। और इस तरह जूस निकलता रहता है, इसके अंदर इकट्ठा होता रहता है। और अगर इस इसके ऊपर रख के भी अगर करना हो तो फिर इसके ऊपर भी रख देते हैं। इसके ऊपर रख के ऊपर से ये कैप लगाएंगे और इसको दबा देंगे, इस तरह भी इसका जूस निकल आएगा सही तरह से। ये देखें ये इस तरह साफ़ हो गया है अंदर से और हमारा फ्रेश जूस तैयार हो गया है और ये सीड्स वगैरह सारे इसमें रह गए हैं। तो अब इसमें मैं ये काली मिर्च और काला नमक जो है वो ऐड कर दूंगी। आप अगर नहीं पसंद करते तो ना डालें। तो हमारा जूस रेडी हो गया है, माशाल्लाह बहुत मज़े का बना है। आप भी ज़रूर ट्राई करना इस तरह। तो अब इसको हम ग्लास में सर्व करते हैं। तो एक किलो मैंने किन्नू लिए हैं, उनमें से दो गिलास जूस निकल आया है।
तो माशाल्लाह ये है इसकी फ़ाइनल लुक। आज की मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और अपनी दुआओं में याद रखना। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।